कृत्रिम वर्षा या artificial rain उस प्रक्रिया को कहा जाता है जब केमिकल की हेल्प से बादलों को आर्टिफिशियल तरीके से अनुकूल बनाकर मनचाहे स्थान पर ज़रूरत के हिसाब से वर्षा कराई जाती है। artificial rain का आविष्कार 13 सितंबर 1946 को अमेरिकन रसायनज्ञ और मौसम विज्ञानी विसेंट जोसेफ शेफर ने किया था। जब ये अमेरिका के एक जनरल इलेक्ट्रिक लैब में रिसर्च कर रहे थे, तब इन्होंने cloud seeding technology की खोज की थी। इसका व्यवस्थित तरीके से परीक्षण 1947 से 1960 के बीच ऑस्ट्रेलिया के राष्ट्रमंडल वैज्ञानिक व अनुसंधान संगठन ने किया। तब से लेकर वर्तमान समय तक विभिन्न देशों द्वारा समय समय पर इस पर नए रिसर्च और प्रयोग किए जा रहे हैं। artificial rain को समझने के लिए सबसे पहले बारिश के प्रोसेस को समझना होगा। सागर, महासागरों और नदियों का जल गर्मी की वजह से भाप बनकर ऊपर उठता है और बादल का रूप धारण कर लेता है। वायुमंडल में ऊपर जाने पर तापमान की कमी से ये बादल ठंडे होकर बूंदों के रूप में संघनित हो जाते हैं। इस प्रकार गुरुत्वाकर्षण के कारण जल पुनः धरती पर गिरने लगता है, तब वर्षा होती है। अर्थात गर्म हवा जब कम ताप और उच्च दाब वाले वायुमंडल में पहुंचती है तब बारिश होती है। artificial rain यानी कि कृत्रिम वर्षा के लिए वायुमंडल में कुछ रसायनों की सहायता से ऐसे वातावरण का निर्माण किया जाता है जिससे बारिश होती है। अब बात करते हैं artificial rain के प्रोसेस के बारे में कि आखिर क्या प्रक्रिया है इसकी। artificial rain में cloud seeding की प्रक्रिया को तीन आसान चरणों में विभाजित किया जा सकता है। फर्स्ट, सबसे पहले निर्धारित स्थान पर हवा का तापमान बढ़ाकर उसे उच्च दाब वाले वायुमंडल में भेजा जाता है। इसके लिए calcium chloride, calcium carbide, calcium oxide, ammonium nitrate, urea और नमक का यूज किया जाता है। सेकंड, इस चरण में बादलों का घनत्व यानी डेंसिटी को बढ़ाया जाता है। इसके लिए ammonium nitrate, calcium chloride, urea, नमक और ड्राई आइस का यूज होता है। थर्ड, cloud seeding के लास्ट स्टेप में silver iodide व शुष्क बर्फ विमान, बैलून या मिसाइल में भरकर बादलों के ऊपर डाला जाता है, जिससे बादलों का घनत्व बढ़ जाता है और पानी के कण बर्फ के क्रिस्टल में बदल जाते हैं और पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण शक्ति से धरती पर वर्षा की बूंदों के रूप में गिरने लगते हैं। Cloud seeding जरूरत और उपलब्धता के आधार पर कई तरीके से किया जाता है, जिसमें से सबसे लोकप्रिय तरीका है Drone cloud seeding. Drone cloud seeding में बैटरी से संचालित होने वाले ड्रोन के माध्यम से बिजली का इस्तेमाल करके बादलों को अवशोषित कर बारिश कराई जाती है। इस पूरी प्रक्रिया में आधे घंटे का समय लगता है। अब बात करते हैं aircraft cloud seeding की। इसमें विमान के द्वारा बारिश कराई जाती है। इसमें ज़्यादातर डॉपलर रडार के माध्यम से पहले ही उपस्थित बादलों की खोज कर ली जाती है, जिससे cloud seeding के पहले के दो चरणों की ज़रूरत नहीं पड़ती। सीधे विमान में silver iodide के दो जनरेटर रखकर विमान को हवा की विपरीत दिशा में ले जाकर बादलों के ऊपर छोड़ दिया जाता है। इस तरह संगठित होकर बारिश का जल निर्धारित स्थान पर गिरने लगता है। अब बात करते हैं मिसाइल cloud seeding की। मिसाइल से cloud seeding का तरीका भी लगभग वैसा ही है जैसा विमानों से। मिसाइल से cloud seeding करने पर सफलता की दर 80 परसेंट ज़्यादा होती है। इसके अलावा यह विमान की अपेक्षा में सस्ता भी पड़ता है। भारत में बात करें cloud seeding की तो भारत में cloud seeding की स्टार्टिंग उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी, जब भारत के मौसम विभाग के महानिदेशक एस के चटर्जी के दिशा निर्देश में इस पर परीक्षण किया गया। इसमें हाइड्रोजन के गुब्बारे में silver iodide और नमक भरकर वायुमंडल में छोड़ा गया था। इस तरह कृत्रिम वर्षा कराई गई थी। उन्नीस सौ इक्यावन में ही टाटा फर्म ने वेस्टर्न घाट पर इसका यूज किया था। इसके साथ ही उन्नीस सौ इक्यावन में ही rain and cloud seeding institute Lucknow और महाराष्ट्र के कई स्थान पर cloud seeding की थी। कृषि के लिए artificial rain का अनुप्रयोग उन्नीस सौ तिरासी, उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ सतासी, उन्नीस सौ तिरानवे और उन्नीस सौ चौरानवे में तमिलनाडु के कई क्षेत्रों में किया गया था। 2003-2004 में कर्नाटक की वर्षाधारी परियोजना भी इसका एक उदाहरण है। इसके अलावा तेलंगाना, आंध्र प्रदेश में भी artificial rain का परीक्षण किया गया। और अभी 2023 में ही देश की राजधानी दिल्ली में बढ़ते प्रदूषण को देखते हुए artificial rain की पूरी तैयारी कर ली गई है और आने वाले कुछ दिनों में ही देश की राजधानी दिल्ली में कृत्रिम बारिश की जा सकती है।